AGR केस में क्या टेलकोस को रिलीफ मिलेगा? इस वीडियो में आपको सारी जानकारी मिलेगी। सब कुछ जानने के लिए एजीआर किस कंपनी में कितना है, वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। चाहे Vodafone Idea, Airtel, Jio, Tata, सभी की पूरी जानकारी आपको ये वायरल न्यूज़ मिलने वाली है। वीडियो को एंड तक देखिएगा, प्रॉब्लम एंड सोल्यूशन सब कुछ दिए गए हैं, भूलिएगा नहीं। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। लेटेस्ट न्यूज़ रोज पाने के लिए हफ्ते में दो दिन कंफर्म आपको बेस्ट न्यूज़ दी जाएगी, ताकि आपको स्टॉक मार्केट में ट्रेड करने के लिए न्यूज़ रिसर्च करने की ज़रूरत ना पड़े। इंडिया में टेलीकॉम कंपनीज की हालत बहुत ही खस्ता है। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें तो स्पेशली vodafone idea की, जो कि insolvency की कगार पर आ गया है। इसलिए जियो बिल्कुल अकेला राजा की तरह मार्केट को एकदम रूल कर रहा है। इस मामले में बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट सामने आया है। सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है और एक लेटेस्ट हियरिंग में जज ने बताया है कि अगर insolvency, insolvency आप समझते हैं जो कि सॉल्व नहीं हो पा रही है, insolvency और बैंक्रप्सी कोड के अनुसार टेलकोज ने insolvency के लिए अप्लाई किया तो उनका पूरा AGR, AGR आप जानते ही हैं, एजीआर जो ड्यूज है पूरा वैनिश हो सकता है। ये बहुत बड़ी न्यूज़ है जो कि vodafone idea, एयरटेल के लिए और शायद आरकॉम के लिए भी है। क्या सच्चाई है इस खबर के पीछे की पूरी, जानेंगे इस वीडियो के एंड तक देखते रहिए और चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। बट फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि अगर अभी तक आपने डीमैट अकाउंट खोलकर ट्रेडिंग करना, स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट नहीं किया है, जिस अगर आप उससे डरते हो या फिर आपकी ब्रोकरेज ज़्यादा ले रही है जहां पर आप ट्रेड कर रहे हो, या फिर एएमसी चार्ज भरने से आप डरते हो या फ्री ऑफ कॉस्ट अकाउंट खोलना चाहते हो, तो सारी बातों का समाधान ये है कि एंजल ब्रोकिंग में आप अपना अकाउंट खोल सकते हो, जो कि डिलीवरी में जीरो है और आपका मैक्सिमम बीस रुपये डे ट्रेडिंग में या फिर एफएनओ में ट्रेड करने पर लगेगा मात्र। अगर आप अकाउंट हमारे जरिए खोलना चाहते हो तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके मात्र पाँच मिनट में, जी हाँ, only in five minutes you can open your account very easily and you will get all types of tips every day. You can join our WhatsApp group also. So please आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप अकाउंट डीमैट खोल सकते हैं। कोई भी क्वेरी है तो व्हाट्सएप पर भी आप बात कर सकते हैं मुझसे और सारी डिटेल ले सकते हैं। तो चलिए आगे जानते हैं क्या है एजीआर। अब एजीआर क्या है इसके बारे में जानते हैं। एजीआर का मतलब है एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू। ये एक फ्री शेयरिंग मैकेनिज्म है गवर्नमेंट और टेलीकॉम के बीच में। आप पूछेंगे कैसा शेयरिंग?
तो मैं बता देता हूँ, सन 1999 के बाद टेलीकॉम और इंडिया गवर्नमेंट के बीच में एक डील हुआ था कि टोटल रेवेन्यू को सरकार के साथ शेयर किया जाएगा। इसको कहा गया था एडजस्ट ग्रॉस रेवेन्यू। फिर से सुन लीजिए, एडजस्ट ग्रॉस रेवेन्यू AGR। यहाँ तक आपको मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा। 1999 से पहले तक टेलीकॉम कंपनीज को सिर्फ लाइसेंसिंग फीस देना पड़ता था, लेकिन 1999 के बाद से AGR के डेफिनेशन के लेकर 10 साल कोर्ट में केस चला है। AGR के लिए 10 साल कोर्ट में केस चला है। AGR का मतलब सरकार के हिसाब से ये था कि सारे core and non core telecom revenue minus roaming charges and cancellation charges में सरकार का हिस्सा होना चाहिए। मगर टेलीकॉम कंपनीज का कहना ये था कि सिर्फ कोर टेलीकॉम रिलेटेड रेवेन्यू में ही सरकार का हिस्सा होना चाहिए। इस मामले में अक्टूबर 2019 में सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला ये आया था कि AGR का डेफिनेशन में core and non core revenue दोनों आएगा। इसे इंडिया के टेलीकॉम सेक्टर में बहुत बड़ा चेंज होने के चांसेस हैं। सो फ्रेंड्स, अब हम लोग ये जान लेते हैं कि हमारे इंडिया की कंपनी में जितनी भी कंपनियां हैं उनमें से सारे टेलीकॉम कंपनियों में किसके ऊपर कितना AGR dues है और किसने कितना अब तक पेड किया है, which is very important to know about it because ये डिपेंड करता है कंपनीज का फ्यूचर और आपका इन्वेस्टमेंट जिन कंपनीज में है टेलीकॉम में और या फिर आप करने जा रहे हैं तो। तो ध्यान से सुन लीजिएगा, न समझ में आए तो वीडियो को दोबारा रिवर्स करके देख लीजिएगा। तो आइए जानते हैं। Indian telecom regulatory authority TRAI के हिसाब से टोटल AGR जो ड्यू है वो है 1.19 लाख करोड़ रुपए। जी हाँ, 1.19 lakhs crore. It's so big amount. ये बहुत बड़ा अमाउंट है चुकाने के लिए, किसी भी कंपनी के लिए बहुत बड़ा अमाउंट। सो telecom players ने जो अभी तक पेड किया है वो अमाउंट है 25,896 करोड़ रुपए। बैलेंस अमाउंट जो पेमेंट होना है वो 93,520 करोड़ रुपए बाकी है। इसके अलावा टोटल ड्यूज 43,980 करोड़। अब अगर हम बात करें कि Bharti Airtel के बारे में, तो Bharti Airtel ने अब तक अपना AGR जो चुकाया है वो है 18,004 करोड़ रुपए।
बावजूद इसके Bharti Airtel का पच्चीस हज़ार नौ सौ छिहत्तर हज़ार करोड़ रुपए अभी भी चुकाना बाकी है एजीआर। अब हम बात करते हैं वोडाफोन और आइडिया की, जो कि सबसे ज़्यादा चर्चा में रहता है। इस स्टॉक के बारे में आप तो जानते ही हो, ट्रेडिंग से लेके आप इन्वेस्टमेंट तक और लोगों का कितना रुझान है, इसमें वॉल्यूम कितना तेज़ी से रहता है। अभी भी इसका अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन देखें सिर्फ एनएससी पर तो अट्ठाईस हज़ार करोड़ के आसपास होगा ऑलमोस्ट, जहां तक मुझे नॉर्मली याद है। ठीक है, उस डेटा को तो आप वैसे भी देख सकते हो। अब बात करते हैं vodafone idea की ड्यूज़ कितना है, तो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट ड्यू vodafone idea का है, जो कि है अट्ठावन हज़ार दो सौ चौवन करोड़ रुपए। जी हाँ, अट्ठावन हज़ार दो सौ चौवन करोड़ रुपए vodafone idea ने, जिसमें से छः हज़ार तीन सौ चौवन करोड़ रुपए अब तक चुका दिए हैं। फिर भी एक बड़ा अमाउंट बचा हुआ है जो कि इक्यावन हज़ार चार सौ करोड़ रुपए है। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं टाटा टेली सर्विसेज की, जिसका AGR total dues जो है सोलह हज़ार सात सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए है, सोलह हज़ार सात सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए। इसमें से टाटा टेली सर्विसेज ने जो चुकाया है वो है चार हज़ार एक सौ सत्तानवे करोड़ रुपए। अब इन सब के बाद बात करते हैं उस दिग्गज की जिसके पीछे दुनिया पड़ी है, जिसको सब लोग चाहते हैं और आंख बंद करके उस पर भरोसा करते हैं, वो है जियो। जी हाँ, जियो का ड्यूज़ जो है एजीआर आप जानकर एकदम चौंक जाओगे, मात्र एक सौ चौरानवे दशमलव सात करोड़। और सिर्फ यही नहीं, वो भी कंपनी ने पहले ही पेड कर दिया है, यानी उसने चुका दिया है। अब insolvency के बाद, इन सब चीज़ों के होने के बाद जो चल रहा है कोर्ट में केस और सारे एजीआर जो पेंडिंग है और जितना सारी कंपनियों ने, इंडियन कंपनियों ने जो टेलीकॉम की है चुकाया है पैसा, इसके बाद जो बैलेंस बचा है, इसके बाद कंपनियों पे जो बुरा असर पड़ रहा है, इकोनॉमी पर इस सब बुरा असर पड़ रहा है, अब इसमें होना क्या है, इसके बाद क्या होगा, आइए जानते हैं। इसके बाद टेलीकॉम कंपनियों ने कोर्ट में एक अपील दा-, दाखिल की है। उस अपील में उन्होंने कहा है कि इतना बड़ा रकम, इतनी बड़ी अमाउंट को एक साथ भरने के लिए उन्हें अपने को सेल करना पड़ेगा, अपनी कंपनी को बेचना पड़ेगा। फ्रेंड्स, आपको जैसा कि पता ही होगा, जब जियो आया था तो ऑलरेडी उसने अपने फ्री प्लान जब दिया था फोर जी का, और जब उसका फ्री प्लान चला तो सारी कंपनियों को उसने ऑलरेडी बहुत ही लॉस में ढकेल दिया, बहुत ही गड्ढे में ढकेल दिया। सारी टेलीकॉम कंपनियों को उसमें से उबर पाने के लिए कितना मुशक्क़त करना पड़ रहा होगा आप खुद इमेजिन कर सकते हो, क्योंकि आप में से भी बहुत से लोगों ने लगभग लगभग सभी घर में कम से कम एक न एक रिलायंस जियो का सिम तो आया ही होगा। इससे आप समझ सकते हो कि कितनी सर्विसेज और लोगों की कट के आपके घर में आई, उनका कितना बड़ा लॉस हुआ होगा उन कंपनियों का। तो रिलायंस जियो ने उन्हें एकदम गड्ढे में ही समझ लो ढकेल दिया था। फ्रेंड्स, इसलिए कंपनीज ने कोर्ट में, जियो के अलावा जितनी भी कंपनीज हैं, कोर्ट में ये मांग किया है कि उनको 20 साल का 20 साल का पेमेंट ऑप्शन दिया जाए। इस पे कोर्ट की सुनवाई भी अभी चल चुकी है। तो आने वाले वक्त में क्या होगा, आइए जानते हैं। IBC Code, ये नाम शायद आपने सुना होगा। IBC code Indian banking regulation में एक ऐसा कोड है जिसके हिसाब से सारे insolvency प्रोसेस को ट्रीट किया जाता है और ये सब पे लागू होता है। कुछ ही दिन पहले RCOM anil ambani की कंपनी का ये स्टेटमेंट था कि उनके पास insolvency प्रोसेस के सिवाय कोई ऑप्शन नहीं बचा, क्योंकि RCOM यानी रिलायंस कम्युनिकेशन पहले ही बैंकरप्ट अनाउंस कर चुकी थी। RCOM को anil ambani के बड़े भाई और देश और दुनिया के सबसे बड़े पावरफुल बिजनेसमैन मुकेश अंबानी ने टेक ओवर किया था और रिसेंटली और रिसेंटली उन्होंने एक सौ पंचानवे करोड़ का पेमेंट भी किया था इंडियन गवर्नमेंट को, जो उनके हिसाब से उनका टोटल AGR dues था। जियो की तरफ से उनके लीगल काउंसलर का ये कहना था कि जो कंपनी को उन्होंने एक्वायर किया था उसके AGR dues की जिम्मेदारी उनकी नहीं है। इसी के बाद इस मामले ने सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्वेशन दिया, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो vodafone idea, RCOM और बाकी कुछ कंपनीज insolvency प्रोसेस के अंदर स्पेक्ट्रम को बेच देंगे और उनको AGR dues देना ही नहीं पड़ेगा और फिर गवर्नमेंट को भी AGR dues का कुछ भी नहीं मिलेगा, यानी गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा लॉस में चली जाएगी। ये पूरा प्रोसेस और कोर्ट प्रोसीडिंग का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। इसी वजह से कोर्ट ने ये ऑब्जर्व किया कि insolvency प्रोसेस के दौरान स्पेक्ट्रम का सेल नहीं होना चाहिए, स्पेक्ट्रम यानी कि नहीं बिकना चाहिए जब तक टेलीकॉम्स अपनी AGR dues का पूरा चुकता नहीं कर देते, यानी कि वो पूरा भर दे। कोर्ट भी यही चाहता है कि ये जो है insolvency में न जाए, ये AGR भर दें पूरा। उससे पहले अगर ये बेच देते हैं तो पूरा सरकार को कुछ भी नहीं मिलेगा और नुकसान होगा बहुत बड़ा, तो वो नहीं चाहेंगे कि ऐसा कुछ भी हो।
और ये कंपनियां जब तक अपने AGR का ड्यूज़ पूरा नहीं कर लेती तब तक इनको स्पेक्ट्रम बेचने का परमिशन IBC के तहत नहीं देना चाहिए। इस पर कोर्ट की सुनवाई चालू है, लेकिन ये प्रोसेस AGR इम्प्लीमेंट हो गया तो क्या होगा, आप खुद सोचिए क्या होगा। फिर ये एक बहुत बड़ा धमाका होगा इंडियन गवर्नमेंट के लिए, जिसको AGR dues से एक दशमलव उन्नीस करोड़ लाख यानी कि 1.19 लाख करोड़ मिलने की उम्मीद थी। लेकिन दूसरी तरफ अगर ये IBC के अंदर स्पेक्ट्रम बेच दिया तो शायद इंडिया के टेलीकॉम सेक्टर में बना हुआ प्रेशर निकल सकता है और ये सेक्टर फिर से अच्छा परफॉर्म कर सकता है, यानी कि अभी उम्मीद बाकी है। देखना ये है कि कोर्ट इस पे क्या फैसला सुनाता है। हमारी नज़र बनी हुई है, आपको भी अपना नज़र बनाए रखने की ज़रूरत है। और ऐसी ही वीडियो के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं और उसे ना भूलें। और वीडियोस में अगर कुछ भी आपको बुरा लगा हो तो मैं आपसे माफ़ी चाहूँगा, मैं कोशिश करूँगा उसको सुधारने की। आप प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिएगा। और डीमैट अकाउंट अगर आपको ओपन करना है तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन के लिंक में जाकर आप हमारे साथ जुड़ सकते हो और फ्री ऑफ कॉस्ट बिना एक रुपये दिए डीमैट अकाउंट अपना ओपन कर सकते हो। एंजल ब्रोकिंग के साथ जो कि डिस्काउंट ब्रोकर है, बहुत ही बढ़िया सर्विसेज है, इनके रोबोटिक ऐप है, सब कुछ है, सब कुछ बहुत बढ़िया बेस्ट है। आप एक बार यूज़ करके देखो, वेरी यूज़र फ्रेंडली। सो सबको नमस्कार, सभी कमाइए, सभी कमाइए।